तो दोस्तों, जब Russia के द्वारा Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft के रूप में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट किया जा रहा था, तब Russia के द्वारा भारत को भी इस प्रोजेक्ट में एज ए डेवलपमेंट पार्टनर के रूप में जोड़ा गया था। बेसिकली दोस्तों, तब भारत और Russia मिलकर भारत के लिए सुखोई su-57 के स्पेसिफिक वेरिएंट को बना रहा था, जिसका नाम था एफ जी एफ ए, मतलब फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट। पर दोस्तों, कुछ समय तक दोनों देशों के बीच में कोलैबोरेशन होने के बावजूद भारत साल 2018 में इस प्रोजेक्ट से अपने आप को संपूर्ण रूप से दूर कर लिया और रिपोर्ट में दावा किया जाता है कि भारत के द्वारा प्रोजेक्ट से अपने आप को दूर करने के पीछे कुछ ऐसे स्पेसिफिक रीजन था जो Russia के द्वारा फुलफिल करना संभव नहीं हो पा रहा था। और दोस्तों, अब रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Russia के द्वारा भारत के ये जो स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट था, इनमें से कुछ रिक्वायरमेंटों को पूरा करने को लेकर तैयारी कर लिया गया है और जल्द ही भारत के ये जो रिक्वायरमेंट है इसे Russia के द्वारा पूरा कर दिया जाएगा। और दोस्तों, सवाल ये बना हुआ है कि अब जब Russia के तरफ से भारत के इन रिक्वायरमेंटों को पूरा किया जा रहा है तो क्या फिर से भारत एक बार एफ जी एफ ए प्रोजेक्ट में वापस आ सकता है? पर दोस्तों, इस सवाल का जवाब ढूंढने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि भारत असल में एफ जी एफ ए प्रोजेक्ट से दूर क्यों गया था और उस दूर जाने के कारण को क्या Russia की तरफ से संपूर्ण रूप से मिटा पाना संभव हुआ है। बेसिकली दोस्तों, साल 2018 में भारत की तरफ से जब एफ जी एफ ए प्रोजेक्ट से अपने आप को दूर किया गया था, तब जो ऑफिशियल बयान आया था उसके मुताबिक भारत इन एयरक्राफ्टों के कुछ पार्ट्स को लेके खुश नहीं था, जिनमें एयरक्राफ्टों के इंजन, एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ फीचर और एयरक्राफ्टों के राडार शामिल है। रिपोर्ट में दावा किया जाता है कि भारत असल में एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले फोर्थ जनरेशन के इंजनों से खुश नहीं था और भारत को एक फिफ्थ जनरेशन के स्पेसिफिक ऐसा इंजन का आवश्यकता था जो कि संपूर्ण रूप से इन्हीं एयरक्राफ्टों के लिए हो और अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले फिफ्थ जनरेशन के कैरेक्टर के साथ हो। और उसके अलावा एयरक्राफ्टों में जो active electronical scan array radar का इस्तेमाल किया गया था उसे लेके भी भारत खुश नहीं था। और ये भी बताया जाता है कि एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इन इंजनों के कारण एयरक्राफ्टों के जो स्टेल्थ फीचर है उसके ऊपर भी असर पड़ रहा था और Russia एयरक्राफ्टों को डिजाइन और डेवलप करने के दरमियान एयरक्राफ्टों के मैन्यूवरेबिलिटी और सुपर मैन्यूवरेबिलिटी के ऊपर ही ज्यादा फोकस रखा था और एयरक्राफ्ट के जो स्टेल्थ फीचर है उस तरीके का नहीं है जिस तरीके का कि अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों का स्टेल्थ फीचर है। हालांकि दोस्तों, इन सभी चीजों के अलावा एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी शेयरिंग और एयरक्राफ्टों के वर्क शेयरिंग को लेकर भी भारत और Russia के बीच में सहमति नहीं था, जिस कारण बताया जाता है कि भारत इस प्रोजेक्ट से अपने आप को दूर किया है। हालांकि उस दरमियान कुछ खबरों में यह भी दावा किया गया है कि बाद में जब Russia के द्वारा भारत के इन रिक्वायरमेंटों को पूरा किया जाएगा तब भारत फिर से इस प्रोजेक्ट में जुड़ सकता है। इवन Russia के वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ से भी ये इशारा दिया गया कि भारत सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट के जैसे एफ जी एफ ए प्रोजेक्ट में आगे बढ़ सकता है, जिनमें पहले इनिशियली Russia के सुखोई su-57 fighter एयरक्राफ्टों में से कुछ एयरक्राफ्टों को खरीद के भारत के द्वारा एयरक्राफ्टों को जांचा जाएगा और उसके बाद बड़े मात्रा में इसके India स्पेसिफिक वेरिएंट मतलब F G F A वेरिएंटों को भारत के द्वारा खरीदा जाएगा। पर भारत के अगर ऑफिशियल बयान को देखा जाए तो जब भी ऐसे एयरक्राफ्टों को लेकर कोई खबर आता है तब भारत की तरफ से यही बताया जाता है कि फिलहाल किसी भी तरीके का कोई भी फॉरेन फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को ना को डेवलप करने के अंतर्गत और ना ही खरीदने के अंतर्गत भारत आगे बढ़ना चाहता है, बल्कि भारत का प्राइम फोकस है इंडिजीनियस फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट मतलब AMCA। पर दोस्तों अब फिर से एक बार संभावना इसीलिए उभर के आगे आ रहा है क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक Russia भारत के कम से कम एक रिक्वायरमेंट को तो पूरा करने का समर्थ हो चुका है और ये रिक्वायरमेंट है एयरक्राफ्टों में एक नेक्स्ट जनरेशन के इंजन का इस्तेमाल। रिपोर्ट के मुताबिक सुखोई su 57 fighter एयरक्राफ्टों को एक नया इंजन के साथ टेस्टिंग किया जा रहा है जो कि फ्लैट नोजल्स के साथ है। और दोस्तों ये इंजन को लेके बताया जा रहा है कि ये फिफ्थ जनरेशन का इंजन नहीं बल्कि एक सिक्स जनरेशन का इंजन है। हाल ही में दोस्तों Russia से ही कुछ ऐसे रिपोर्ट आया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि Russia के द्वारा सुखोई su 57 fighter एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ फीचर के साथ साथ इसके इंजनों में भी काफी अधिक इंप्रूवमेंट करते हुए एक नए Sukhoi su 57 multi role fighter aircraft का टेस्टिंग शुरू किया गया है। और दोस्तों ये नया एयरक्राफ्ट असल में सिक्स जनरेशन के इंजन मतलब फ्लैट नोजल नोजल इंजन से लैस है जो कि थ्रस्ट वेक्टरिंग कैपेबिलिटी में काफी आगे है। रिपोर्ट में तो दोस्तों पहले भी दावा किया जा रहा था कि Russia की तरफ से सुखोई su 57 को लेके एक नए इंप्रूवमेंट इंजनों का काम किया जा रहा है जो कि फिफ्थ जनरेशन के इंजन फीचर्स के साथ होगा। पर अब इसमें स्पेसिफिक खुलासा करते हुए इन इंजनों को अब एक सिक्स जनरेशन के इंजन के रूप में दावा किया जा रहा है। दोस्तों इन इंजनों को प्रोडक्ट 30 इंजनों का नाम दिया गया है जिसे कुछ कुछ जगह में सेकेंड स्टेज इंजन भी कहा जाता है जो कि सुखोई su 57 fighter एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन मॉडल में लगने वाला था। हालांकि दोस्तों पहले तो दावा यह भी था कि इन एयरक्राफ्टों के इंजनों का टेस्टिंग का काम साल 2017-18 में शुरू होना था, पर शायद उस समय इन इंजनों का टेस्टिंग का काम शुरू नहीं हो सका होगा, क्योंकि अगर दोस्तों ऐसा हुआ होता तो शायद साल 2018 में भारत अपने आप को fgfa project से दूर नहीं करता। हालांकि दोस्तों अगर टेस्टिंग तब शुरू हुआ भी होगा तो भी इसके बारे में Russia की तरफ से पब्लिक में कोई जानकारी नहीं दिया गया होगा और अब पहली बार नए इंजनों के साथ नए एयरक्राफ्टों का जानकारी पब्लिक के लिए अवेलेबल किया गया है। दोस्तों इसके बारे में सबसे पहले रिपोर्ट असल में बल्गेरियन मिलिट्री ब्लॉग नामक एक वेबसाइट में दिया गया और वेबसाइट में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि Russia की तरफ से केवल मात्र थ्रस्ट वेक्टरिंग कैपेबिलिटी को और स्टेल्थ फीचर को बढ़ाने को लेकर ही ये नए इंजन का डेवलपमेंट नहीं किया गया है, बल्कि ये जो नया इंजन है ये इंप्रूव्ड परफॉर्मेंस के साथ भी है और पहले के इंजनों के मुकाबले में इसके थ्रस्ट कैपेबिलिटी इवन इसके कई सारे फीचर्स अलग है जिनमें कि इसमें एडवांस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स को भी लगाया गया है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि पहले इंजन के मुकाबले में इस बार जो Russia की तरफ से नए इंजनों को बनाया गया है ये करीब करीब साढ़े बारह परसेंट अधिक थ्रस्ट जनरेट कर सकेगा। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि नए इंजन के निर्माण का काम असल में यूनाइटेड इंजन कॉर्पोरेशन की तरफ से किया गया है और इंजन को डेवलप करने के दरमियान असल में 90% नोजल के पार्ट्स को थ्री डी प्रिंटिंग टेक्निक से ही बनाया गया है। कंपनी की तरफ से इंजन को निर्माण करने के लिए कई सारे अलग अलग कंपनी के साथ सहयोग किया गया है जिनमें UEC, UMPO, OBK, इम जैसे कंपनी के साथ साथ UC Saturn, L M Z, N I I D जैसे कंपनी भी शामिल है। अब दोस्तों इस तरीके के फ्लैट नोजल वाले इंजन के सफलतापूर्वक डेवलपमेंट के बाद Russia फ़िलहाल ऐसे इंजनों के मामले में अमेरिका के बाद दूसरा सफल कंट्री बन चुका है। फ़िलहाल दोस्तों अमेरिका के अलावा कोई भी देश ऐसे फ्लैट नोजल वाले थ्री डी थ्रस्ट वेक्टरिंग और हाईटेक स्टेल्थ इंजनों को नहीं बना सका और Russia के तरफ़ से इस तरीके की इंजनों को बना के अपने स्टेल्थ एयरक्राफ्टों के फीचर में और मजबूती लाया गया है। फ़िलहाल दोस्तों अगर देखा जाए तो कई सारे अन्य देश भी ऐसे इंजनों के डेवलपमेंट में प्रयास कर रहा है, लेकिन अब तक उन देशों को सफलता नहीं मिला है। रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के द्वारा भी अपने एक three D thrust vectoring fifth generation के इंजन के डेवलपमेंट का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन चाइना अब तक ऐसे हाईटेक इंजनों को बनाने में सफलता हासिल नहीं किया है और चाइना को जो सफलता मिला है वो बेसिकली एक ऑर्डिनरी इंजन बनाने का ही मिला है। अब दोस्तों भारत की तरफ़ से जब एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट से अपने आप को दूर किया गया था, तब ये एक रिक्वायरमेंट के तहत रखा गया था कि भारत को एक नया जनरेशन का इंजन चाहिए और अब यह नया जनरेशन का इंजन बन चुका है, तो क्या भारत फिर से इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में आ सकता है? फ़िलहाल दोस्तों अगर देखा जाए तो भारत का इस प्रोजेक्ट में जुड़ने का संभावनाएँ काफ़ी कम है, जिसके पीछे दो कारण है, जिनमें से सबसे पहला कारण तो Russia और यूक्रेन का लड़ाई है। और दोस्तों मेरा नहीं मानना है कि इस लड़ाई के दरमियान भारत ऐसे कोई प्रोजेक्ट में जुड़ेगा जिसमें कि अनिश्चयता बने। मतलब दोस्तों फ़िलहाल Russia जिस तरीके के कंडीशन में है, इसमें Russia खुद ही ये डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि ये प्रोजेक्ट संपूर्ण हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। अगर हो भी पाएगा तो इसमें कितना समय लगेगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों भारत अपने खुद के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को बना रहा है, जिसे कि एएमसीए नाम दिया गया। और दोस्तों ये जो एएमसीए एयरक्राफ्ट है ये असल में सिक्स जनरेशन के टेक्नोलॉजी वाले फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट होगा। और दोस्तों इसमें भारत नया जनरेशन के इंजन का भी इस्तेमाल करना चाहता है। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंजनों के मामले में भी भारत के द्वारा काम किया जा रहा है, जो कि अन्य देशों के साथ मिलकर को डेवलप्ड होगा। और ऊपर से दोस्तों बड़े मात्रा में ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने का भी इरादा बनाया गया है। तो ऐसे में सवाल नहीं बनता है कि भारत को इस समय अपने खुद के प्रोजेक्ट को अबेंडन करते हुए या प्रोजेक्ट को धीमा करते हुए किसी अन्य एयरक्राफ्ट के प्रोजेक्ट के तहत आगे बढ़ना चाहिए। हालाँकि अगर Russia की तरफ़ से एम एम आर सी ए मतलब ये 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत अपने एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा जाता है तो Russia के लिए संभावनाएँ हैं। वहीं पे दूसरी तरफ़ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका भी भारत के साथ फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट मतलब एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर बातचीत कर रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि भारत फ़िलहाल कोई सेपरेट फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर या को डेवलप करने को लेकर आगे बढ़ सकता है। और अगर फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्टों का संभावनाएँ है तो वो केवल मात्र 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत ही है। और दोस्तों फ़िलहाल 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में Russia अपने सुखोई su-57 को इतना जल्दी तैयार करके ऑफ़र तो नहीं कर सकता है, लेकिन फ़िलहाल के जो कंडीशन में सुखोई su-57 Russia के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है उसका अगर ऑफ़र Russia करना चाहता है तो शायद Russia के पास चांसेस है। लेकिन दोस्तों अगर इसमें एफ़ थर्टी फाइव जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट आ जाता है और भारत फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने के इरादे बनाता है तो मेरा मानना यह है कि शायद Russia के ये एयरक्राफ्ट एफ़ थर्टी फाइव से जीत ना पाए। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि Russia के इन फाइटर एयरक्राफ्टों को Russia भारत के सामने ऑफ़र करेगा या नहीं करेगा, और अगर किया जाता है तो भारत इन एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है या नहीं खरीद सकता है, तो कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के वीडियो को यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।